जो शिव जी हैं उनकी पूजा ज़िंदगी में सबसे बेस्ट है, इससे ऊपर कोई ईश्वर नहीं है। उनके अंदर सारा सारा जितने ग्रह हैं सब उनके अंदर हैं। देखो राहु, केतु, मंगल, शनि, गुरु सब शिव के अंदर हैं। तो जितने ग्रहों के मंत्रा हैं वो मंत्र करते हुए शिव जी को जल अर्पण करिए आप, तो आपके अपने आप ही ग्रह बैलेंस भी हो जाएंगे। क्योंकि देखो जो राहु है वो नाग है, है ना, तो शिव जी के साथ रहता भी है। केतु राहु नाग का रूप हो जाते हैं ना।
हम्म हम्म हम्म
भूत प्रेत वो भी शिव जी के साथ रहते हैं। शनि जी भी शिव जी की पूजा करते थे, राम जी भी शिव जी की पूजा करते थे। इसीलिए एक शिव की ही ऐसी पूजा है जो सबसे ज़्यादा पावरफुल है। तो शिव से ऊपर तो कुछ है ही नहीं, है ना। शिव ही अंत है, शिव ही हमारा सब कुछ, ओपन भी हमारा वही है, ज़िंदगी भी हमारी वही है, मृत्यु भी हमारी शिव है। तो जो शिव को अपना सब कुछ अर्पण कर देता है और उन्हीं के ऊपर विश्वास करके उपाय करता है, उनके काम वैसे हो जाते हैं। तो जैसे सोमवार का दिन होता है, उसके लिए आपको एक, एक मंत्र बताती हूँ।
हम्म।
उस मंत्र के साथ अगर आप जल अर्पण करते हैं तो इतना बढ़िया रिजल्ट है कि आपको जो भी मन की इच्छा करते हुए बोलोगे वो हो जाएगा। जैसे किसी को संतान नहीं है, उसी के लिए अगर हम ये मंत्र करते हैं तो ओम सोम सोमाय नमः बोलते हुए शिव जी के ऊपर कच्चा दूध चढ़ाएं। फिर आप मंगलवार के दिन जाएं, मंगलवार के दिन ओम मंगंगाराय नमः बोल के आप शिव जी पे थोड़ा सा दल और थोड़ा सा आप ये डाल दीजिए शहद।
मंगलवार के दिन।
मंगलवार के दिन उसको उधर शहद ही डालना है, कच्चे दूध में शहद डाल के ही चढ़ाना है आपको। ऐसे ही वेडनेसडे के दिन आप जाइए तो आपको ओम बुध बुधाय नमः बोलते हुए चढ़ाना है, क्योंकि बुध गणेश जी जो हैं शंकर जी के पुत्र हैं।
पुत्र हैं।
तो अगर आप उनके मंत्र के साथ अगर आप उनको जल चढ़ाते हो तो उसकी पावर ही दुगनी हो जाती है, है ना। तो वहाँ पे बेल पत्र पे ओम लिख के उस पर दूध चढ़ाएं तो बहुत बढ़िया फ़ायदा होता है। ऐसे थर्सडे के दिन आप जाएं तो ओम गु गुरुवे नमः बोलते हुए जल चढ़ाएं, because उनसे ऊपर गुरु कोई नहीं है और गुरु को ज्ञान देने वाले शिव हैं।
हम्म।
तो शिव जी के ऊपर अगर जब आप जल चढ़ाते हो तो थोड़ा सा पीला चंदन जो तिलक लगाते हैं जिससे, उसके साथ अगर आप जल चढ़ाते हो तो आपको बहुत फ़ायदा होता है। ऐसे ही फ्राइडे के दिन आपने सफ़ेद चंदन लगाना है, उसके ऊपर ओम बनाना है, अच्छे से इत्र लगाना है, उसके साथ जल चढ़ाना है और इत्र से जितनी खुशबू से वो महकते रहेंगे वैसे आपकी लाइफ महकती रहेगी। रिलेशन अच्छे करने हैं ना तो इत्र लगा के आप शिव जी के ऊपर जल चढ़ा दो, फिर देखो रिलेशन कितने अच्छे होते हैं। शनिवार के दिन पंचअमृत, पांच तरीके का जो अमृत जैसे पंचअमृत बनता है, शनिवार के दिन वो कर दीजिए।
हम्म।
संडे के दिन भी पंचअमृत करके ही आप जल चढ़ाइए। ऐसे ही सारे ग्रहों के दान भी हो जाएंगे और शिव जी प्रसन्न भी रहेंगे। और इससे ऊपर तो कोई पूजा ही नहीं है। अब आपको मंत्र में एकदम रेगुलर वैसे जैसे बोलने बोल के सुनाती हूँ। आप डेली सुबह उठें, आपने बोलना है हरिओम सोम सोमाय नमः, हरिओम मंगंगार आय नमः, हरिओम बुध बुधाय नमः, हरिओम बृहस्पति बृहस्पताय नमः, हरिओम शुक्र शुक्राय नमः, हरिओम शनि शनिचराय नमः, हरिओम राहुदावे नमः, हरिओम केतु केतवाय नमः, हर हर महादेव, ओम घृणी सूर्य देवाय नमः। तो ये ग्रहों के मंत्राज हैं। इसको डेली जो सुबह और शाम, सुबह उठते ही रात को सोने से पहले ये मंत्रा जो करते हैं, उनको वैसे ही ज़िंदगी में कोई तकलीफ़ नहीं आती, क्योंकि नौ ग्रह तो सभी ने अपने, देखो सबको बैलेंस करना नहीं आता ना, ये बैलेंस हो रहे हैं आपके नौ ग्रह। आप दान पुण्य भी नहीं करते, अगर ये मंत्रा करते हो ना तो भी आपको फ़ायदा हो जाएगा।